AIMIM के प्रमुख और हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने मुस्लिमों के धर्म परिवर्तन से जुड़ी एक खबर को लेकर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा कि पहले तो मुस्लिमों को सामाजिक, राजमेतिक और आर्थिक मुख्यधारा से बाहर किया गया और अब उन्हें अपना धर्म छोड़ने के लिए मजबूर किया जा रहा है उन्होंने हिंदुत्व पर निशाना भी साथते हुए लिखा कि हिंदुत्व एक विवादास्पद विचारधारा है जो हमारी पहचान को कमजोर करने में संतुष्ट है इसके बाद AIMIM नेता OVC ने एक और ट्वीट किया और लिखा हम डर की वज़ह से अपना मजब अपनी पहचान और इबादत करने का हमारा तरीका नहीं छोड़ेंगे किसी भी तरह का जबरन शुद्धी करन स्वतंत्र रूप से चुने गए मजभब को छोड़ने के लिए हमें मजबूर नहीं कर सकता है इंशाल्ला आपको बता दे कि इससे पहले असदुद्दीन OVC ने तबलीकी जमात को लेकर योगी सरकार पर निशाना साधा था जिसमें उन्होंने कहा था आखिर क्यों यूपी सरकार मुसल्मानों और गरीबों के प्रती निर्दई होने का कोई भी मौकान नहीं जोड़ती है अगर कोरोना टेस्ट में नेगेटिव आय तबलीकी जमात के सदस्यों को दिल्ली और मधिप्रदेश डिस्चार्ज कर रहे हैं तो फिर उन्हें रहने के लिए मजबूर क्यों किया जा रहा है इस अशमता और संप्रदाइक्ता की कीमत नहीं जन में बच्चों तक को चुकानी पड़ रही है न्यूस्टेस